दोस्तों, इस वीडियो में हम बेसिकली जो काफ़ी सारा स्टूडेंट्स का क्वेश्चन ये आ रहा था, जब college में पढ़ाई कर रहे हैं, सब इंजीनियरिंग कर रहे हैं या दूसरा कोई कोर्सेज कर रहे हैं या प्लस वन प्लस टू में पढ़ाई कर रहे हैं, तो आप UPSC का प्रिपरेशन कैसे लाइक कंटिन्यू करें, ओके, और कैसे शुरू करें एक्चुअली, मतलब एज ए बिगिनर क्या क्या करना चाहिए, क्योंकि हमें पता है जो college में हम पढ़ाई करते हैं ना, हमारे पास टाइम काफ़ी ज़्यादा होता है एक्चुअली। तो जब मेरा केस लिखा तो मैं जब केरला में पढ़ाई किया तो काफ़ी सारा स्ट्राइक होता था college में, तो छुट्टी छुट्टी मिलता था, काफ़ी सारा टाइम ऐसे ही निकलते जाता था। तो अपना college का टाइम भी कैसे मैनेज करें और UPSC का पढ़ाई भी कैसे साथ साथ में करें, तो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं आपको डिस्कस करने वाला हूँ इधर, ओके। और दिल्ली का भी थोड़ा एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूँ क्योंकि मैं दिल्ली में पढ़ाई कर रहा हूँ लाइक UPSC का कोचिंग के लिए। तो सारा डिटेल्स के लिए आप पूरा वीडियो के एंड तक बने रहे। और एक और चीज़, इस चैनल में हम काफ़ी सारा UPSC related important important information देते हैं और एज वेल एज नया जो बुक्स है उसका रिव्यू देते हैं। सो जो भी स्टूडेंट्स का जो डाउट्स और कंफ्यूजन रहते हैं वो क्लियर करने के लिए हम को, काफ़ी कोशिश करते हैं। तो इसलिए अब अभी तक आप अगर आपने आ, इसको सब्सक्राइब नहीं किया, ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए इस चैनल को, ओके। चलो अभी शुरू करते हैं क्या क्या है। तो UPSC strategy for college students, okay, और प्लस वन प्लस टू स्टूडेंट्स भी इसको एप्लीकेबल कर सकते हैं। पहला चीज़ है, करने से पहले एक चीज़ आपको माइंड में रखना है, टाइम मैनेजमेंट, ओके। तो आपको college में क्लासेस के लिए जाना पड़ता है और दूसरा चीज़ है आपको असाइनमेंट्स, कुछ प्रोजेक्ट्स और एग्जाम के लिए पढ़ाना पड़ता है, तो उसी टाइम में कैसे मैनेज करें एक्चुअली। तो टाइम मैनेजमेंट में आप क्या क्या कर सकते हैं, जो दिन में दो तीन घंटे आप इसके लिए अलग से प्रिपरेशन के लिए आपका कंफर्टेबल टाइम में, या सुबह आप डाल सकते हैं या लाइक इवनिंग में डाल सकते हैं वो टाइम, तो आपका कंफर्टेबल टाइम क्या है वहाँ पे। और एक और मैं बात बोलता हूँ, हम काफ़ी सारा टाइम ऐसे बर्बाद करते हैं, बर्बाद नहीं, हम मूवीज़ या लाइक अलग नेटफ्लिक्स प्राइम वगैरह देखते हैं, हम टाइम काफ़ी सारा निकाल देते हैं अपना। तो आप पता है एक मूवी देखने में दो ढाई घंटे लगते हैं, और ढाई घंटे में आप, मैं बोलता हूँ एक बुक का एक आधा आप रिवाइज कर सकते हैं, या आप लाइक मैं बोल सकता हूँ कुछ पचास साठ पेजेस आप आराम से पढ़ सकते हैं कोई भी इंपॉर्टेंट बुक। ऐसा तीन चार मूवी देखने के टाइम आपका एक बुक खत्म हो जाता है, ओके। तो बाद में रिवाइज कर सकते हैं। तो अभी आप रिग्रेट नहीं करेगा, बाद में रिग्रेट करेगा उसके बारे में। तो थोड़ा बहुत एक बैलेंस रखे, मूवी भी देखो, मतलब हर दिन थोड़ी मूवी देखो, बट थोड़ा बहुत प्रिपरेशन के लिए जो चीज़ है ना, एक्स्ट्रा टाइम हम जब वेस्ट करते हैं, लाइक मूवी देखते हैं, घूमने निकलते हैं, उसी टाइम में UPSC का प्रिपरेशन थोड़ा टाइम मैनेजमेंट आप कर दीजिए। और कोई भी डाउट हो वीडियो का डिस्क्रिप्शन में डाल दिए, मैं उसका रिप्लाई कर दूंगा, ओके। उसके बाद आप शुरू कर रहे हैं प्रिपरेशन, तो प्रिपरेशन जब शुरू करते हैं तो मेन चीज़ होता है आपका NCERT, ओके। तो NCERT क्यों इतना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि लाइक सिक्स टू ट्वेल्व जो NCERT है, सारा सब्जेक्ट जो उसका सिलेबस मैं आपको पोस्ट कर लूँगा उसमें, तो like economy, geography, like geography, history, Indian polity, वो सब में NCERT से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछते हैं। क्यों पूछते हैं? क्योंकि अगर आप गरीब हो या अमीर हो, सबको एक्सेसिबिलिटी होना चाहिए एजुकेशन मटेरियल के लिए। तो गवर्नमेंट रिसोर्सेज है वो काफ़ी फोकस करते हैं UPSC उसका प्रिलिमिनरी और मेंस क्वेश्चंस में। तो NCERT काफ़ी इंपॉर्टेंट है और कोई भी बच्चा आराम से समझ सकते हैं, क्योंकि आप, आपने तो ऑलरेडी पढ़ चुका होगा NCERT।
तो आप NCERT से आपका प्रिपरेशन शुरू कर सकते हैं। तो NCERT से कौन सा सब्जेक्ट पहले उठाओ करके, तो मेरा सजेशन ये रहेगा आप हिस्ट्री से शुरू किए। पहले तो हमें हिस्ट्री पता होना चाहिए, तभी तो आप जो प्रसन्न के लिए जो अच्छा डिसीजन ले पाएगा। तो एक पूरा लाइक आप हिस्ट्री आप पढ़ाने के टाइम पता चल जाएगा, और जो एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर्स पहले यूज़ करता था अभी लेटेस्ट सब पुराना चीज़ का ही आ, कुछ अपग्रेडेड वर्जन है। तो हिस्ट्री इज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट, आप हिस्ट्री से शुरू कर सकते हैं। जो सिक्स स्टैंडर्ड का एंशियंट का एक बुक आते हैं, उसके बाद सेवन में तो मिडिवल इंडिया आते हैं, फिर उसके बाद एट्थ में दो आते हैं लाइक मॉडर्न इंडिया का। तो ऐसा करके आप शुरू कर सकते हैं। उसके साथ साथ आप ज्योग्राफी का भी NCERT कर सकते हैं। अगर आपका ज्योग्राफी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है तो सिक्स टू टेन आप पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं, इलेवन एंड ट्वेल्व तो का सब सारा चीज़ कवर होता है, मैक्सिमम क्वेश्चंस वहाँ से ही आ जाते हैं, तो आप ज़्यादा वरी करने की ज़रूरत नहीं। तो उसके बारे में बता दूंगा। तो NCERT से शुरू करना आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। उससे पहले आप सिलेबस का प्रिंट आउट ले लिए मेन्स और प्रीलिम्स का, तो हमें आपको पता होना चाहिए क्यों आप पढ़ाई क्यों पढ़ रहे हैं और कैसा क्वेश्चन आने वाला है, कहाँ से क्वेश्चन आने वाला है। ओके, तो सेकंड था हमारा NCERT। तो थर्ड वन में हम जाते हैं न्यूज़पेपर। तो UPSC का पास्ट फोर टू फाइव ईयर्स का ट्रेंड आप देखा तो आप ये समझ में आ जाएगा। तो मैक्सिमम क्वेश्चंस न्यूज़पेपर से डायरेक्टली करंट अफेयर्स ड्रिवन होते हैं। ओके, तो आप शुरुआत में जो हिंदू उठाते हैं या इंडियन एक्सप्रेस उठाते हैं, दो ऑप्शन है हिंदू और इंडियन एक्सप्रेस, ये दोनों काफ़ी लोग लाइक सेलेक्ट करते हैं। तो आप हिंदू ले लो और अच्छा रहेगा, इंडियन एक्सप्रेस भी चलेगा, कोई ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, और ये आप ऑनलाइन साइन अप कर सकते हैं, आप पढ़ाई भी कर लाइक आपका टैब मोबाइल में, पहला ज़माना जैसा ऐसा नहीं है आप हार्ड कॉपी खरीदो और बैठ के पढ़ाई करो। आप college में पढ़ाई करो तो मैं एक सबसे बढ़िया बात बोलता हूँ, ये जो न्यूज़पेपर वहाँ पे सारा पब्लिकेशंस और न्यूज़पेपर अवेलेबल रहता है, आप आपका लाइब्रेरी चले जाओ वहाँ से पढ़ सकते हैं। मैं मेरा college टाइम में यूज़ करता था। ओके, तो न्यूज़पेपर में आप क्या पढ़ना है वो भी इंपॉर्टेंट है। जो फालतू चीज़ें रहता है ना, मतलब जो लोकल पॉलिटिक्स में क्या हो रहा है, कुछ स्कैम हो गया या कुछ अलग अलग केसेस हो गया, मतलब चाकूबाजी वगैरह हो गया, मतलब ये सब चीज़ आपको इंपॉर्टेंट नहीं है। आपको जो पढ़ना है, इसलिए मैंने बोला पहले सिलेबस का प्रिंट आउट लेके रखो, तो आपको पता चल जाएगा सिलेबस के हिसाब से कौन सा एरिया पढ़ना चाहिए। और ये सब छोड़ो, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आप एडिटोरियल ज़रूर पढ़ो, क्योंकि आप सी सैट का एग्जाम जो होता है, एप्टीट्यूड का जो सेकंड पेपर होता है, वो डायरेक्टली क्वेश्चन आपका एडिटोरियल से पूछते थे। और एडिटोरियल काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपका आंसर राइटिंग के लिए भी, और आपको एक अच्छा ओपिनियन बनाने के लिए भी UPSC का रिलेटेड एरिया में तो एडिटोरियल काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आप कुछ नहीं पढ़ा तो भी चलेगा, college टाइम में आप ज़रूर एडिटोरियल पढ़ लीजिए, उसके बाद उससे नोट प्रिपेयर, मतलब एक बार पढ़ो, उसके बाद आप एक पेपर में लिखो आपने क्या समझा एक्चुअली। तो ये वाला एक्सरसाइज आप पाँच छः महीने करेगा तो ऑटोमेटिकली आपका आंसर राइटिंग डेवलप हो जाएगा। तो इतना बड़ी बात नहीं है आंसर राइटिंग, तो न्यूज़पेपर पढ़ लीजिए। और आप कोचिंग के बारे में सोच रहे हो तो को लाइक college टाइम में काफ़ी टाइम मिलता है, तो रेगुलर कोर्स में जाना थोड़ा मुश्किल होता है। ओके, दिल्ली वाला लोग को जा सकते हैं क्योंकि वो इतना आप चार पांच बैचेस बना के रखा है, सुबह का है आठ बजे का एक रहेगा, ग्यारह बजे का रहेगा, दो बजे का रहेगा, पाँच साढ़े पाँच बजे का रहेगा, मतलब ऐसा अलग अलग बैचेस है। दिल्ली वाला लोग आराम से इसको कर सकते हैं। बट अगर दिल्ली में नहीं हो आप तो आप कोचिंग के लिए ज्वाइन करना चाहते हो तो वीकेंड और इवनिंग बैच हर स्टेट में रहते हैं। तो केरला में मैं, मैं, मैं रहता हूँ, वहाँ पे है मतलब तीन चार इंस्टीट्यूट है, वो इवनिंग कोर्स प्रोवाइड करते हैं। तो आप college के बाद इवनिंग में जाके थोड़ा पेन लेना पड़ेगा, तो हर दिन जाके दो घंटे या ढाई, इतना टाइम नहीं होता यार, दो ढाई घंटे जाके बैठने में इतना कोई दिक्कत नहीं रहता, आप आराम से जाके बैठ के पढ़ाई कर सकते हैं। और वीकेंड बैच भी प्रोवाइड करते हैं। वीकेंड बैच का प्रॉब्लम क्या होता है, तो आपका दो वीकेंड पूरा चला जाता है। तो daily evening batch is is good actually, Monday to Friday. तो आप डिसाइड कर दीजिए, आपको अगर कोचिंग लेना है तो आप ये वाला ऑप्शन ऑप्ट कर सकते हो। Okay, and most important thing अभी इसमें भी बात करने वाले question bank prelims and mains. उसका जो प्रीलिम्स का जो अभी तक क्वेश्चन आ चुका है और मेंस का भी क्वेश्चन आ चुका है, उसका लिंक, बुक का लिंक मैं वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिया हूँ, तो आप वहाँ से परचेज कर सकते हैं। तो मैं इसलिए इसका इंपॉर्टेंस बोल रहा हूँ, आपको ये सबसे ज़रूरी सिलेबस के साथ पहले खरीदिया तो काफ़ी बढ़िया हो सकता है। आप जब शुरू कर रहे हैं ना, तो क्वेश्चन बैंक प्रीलिम्स में क्या होता है, जो 25 साल में प्रीलिम्स में यूपीएससी ने क्या क्वेश्चन पूछा आपको इसमें से दिखते हैं। ओके, तो आपको पता चल जाएगा यार कैसे क्वेश्चन पूछते हैं, यार आपको कैसे प्रिपेयर होना चाहिए। और दूसरा चीज़ है मेंस का क्वेश्चन कैसे आता है, उसका मॉडल आंसर भी ये लोग देते हैं। तो आप ये क्वेश्चन बैंक थोड़ा बहुत रेफर करते रह लीजिए, क्योंकि आपको क्या होता है क्वेश्चन बैंक में देख के आपको पता चल जाएगा यार कैसा क्वेश्चन आता है, कौन सा एरिया से आता है। वो जब NCERT वगैरह पढ़ने के टाइम आपको थोड़ा गाइडेंस मिलेगा, ओके कैसा पढ़ना चाहिए और कैसा क्वेश्चन पूछते हैं। तो question bank prelims and mains अब जब college वगैरह में शुरुआत कर रहे हो तो काफ़ी बड़ी शुरुआत में थोड़ा कन्फ्यूजन लगेगा यार ऐसे कैसे पूछते हैं, बट टाइम के साथ साथ ये भी ठीक हो जाएगा। और आ, सबसे बढ़िया, एक बढ़िया नहीं काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है सेलेक्टिंग ऑप्शनल पेपर। आपने सुना सुना होगा। तो एक सब्जेक्ट आपको चूज़ करना पड़ेगा, वो सिलेबस में लिखा है कौन सा कौन सा सब्जेक्ट आप चूज़ कर सकते हैं। जो पॉपुलर है लाइक एंथ्रोपोलॉजी है, काफ़ी सारा स्कोरिंग रहता है, और आपका रीजनल का जो मेरा जो मलयालम लिटरेचर का ऑप्शनल मैं ले रहा हूँ, उसके बाद लाइक इंटरनेशनल रिलेशंस और सब का, काफ़ी अलग अलग हिस्ट्री, ज्योग्राफी, साइकोलॉजी, मैथमेटिक्स, अलग अलग ऑप्शनल है। तो आप कैसे ऑप्शन सेलेक्ट करना, क्योंकि आपका रैंकिंग में काफ़ी इंपॉर्टेंट हिस्सा ये प्रोवाइड करते हैं एक्चुअली ऑप्शनल। तो आप डिसाइड कर लिए कौन सा सब्जेक्ट आपको अच्छा है, इसलिए आप तीन चार सेलेक्ट कर लो। लाइक मुझे हिस्ट्री करना है या मेरे पॉलिटिकल साइंस करना है या मुझे एंथ्रोपोलॉजी करना है, तीन चार सेलेक्ट कर लो। उसके बाद तीनों का सिलेबस एक बार पढ़ लो और उसका छोटे छोटे लाइक आर्टिकल्स वगैरह है सिलेबस के हिसाब से आप एक बार नेट पे पढ़ के देखो। फिर आप देखो आप जो थ्री फोर सब्जेक्ट आपने चूज़ किया कौन सा आपको ज़्यादा कंफर्टेबल लग रहा है, तो वो वाला सब्जेक्ट आप चूज़ कर सकते हैं। इतना रॉकेट साइंस नहीं है, तो आपको पता चल जाएगा कौन सा आपके लिए अच्छा रहेगा। ओके, और एप्टीट्यूड, तो सेकंड प्रीलिम्स में जो सेकंड पेपर क्वालिफाइंग रहता है एप्टीट्यूड, बट काफ़ी सारे लोग जो पेपर वन क्वालिफाई करते हैं बट सी सैट में फेल होते हैं। तो सी सैट के लिए आपको इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन थोड़ा बहुत आपका इंप्रूव करो और मैथमेटिक्स में जो एनालिटिकल रीजन थोड़ा अच्छा किया तो आराम से आप कर सकते हैं। और कौन में भी जा सकते हैं, थोड़ा इक्वेशन आपको याद रखना पड़ेगा, बट आप आराम से कर सकते हो। तो सी सैट इतना लाइटली मत ले लो। तो अगर आपका सी सैट थोड़ा एप्टीट्यूड में जो मेंटल एबिलिटी मैथ्स वगैरह थोड़ा वीक है, तो अभी जो college का टाइम है उसमें थोड़ा इंप्रूव करने के लिए कोशिश कर लो। ओके, क्योंकि जब जब आप पूरा UPSC मोड में आते हैं ना तो सी सैट के लिए अलग टाइम रखने के लिए टाइम ही नहीं मिलेगा पढ़ाई करने के लिए, तो अभी से क्लियर कर देना। और आपका एक चीज़ है मिनिमम बजट और मैक्सिमम बजट कितना चाहिए आपको UPSC कोचिंग के लिए जाना चाहते हो। सपोज दिल्ली गया तो आप इन कोचिंग इंस्टीट्यूट में ज्वाइन कर लो, 1.5 टू 2 लाख, 1.5 लाख से ऊपर रहते हैं प्रीलिम्स कम मेंस का कोचिंग के लिए। ओके, उसके बाद ऑप्शनल के लिए फिफ्टी टू सिक्सटी थाउजेंड अलग से निकल जाता है। सी सैट का चाहिए तो 15 से बीस हज़ार का कोचिंग होता है सी सैट का। ओके, तो सब मिला के 2.5 लाख का ऊपर चले जाते हैं आपका सिर्फ कोचिंग के लिए। उसके बाद रहने के लिए भी तो पैसा चाहिए वहाँ पे, तो वो भी मिला के तो मतलब साढ़े तीन, चार, पाँच लाख तक चले जाते हैं। तो आप अकोमोडेशन कैसे सेलेक्ट कर रहे हो उसके ऊपर है, अलग-अलग रेंज में अकोमोडेशन है और खाना पीना भी आप इंतज़ाम कर सकते हैं। तो आप अगर दिल्ली वगैरह जा रहे हैं तो 3-4 लाख अपने पास रख लीजिए, सो आपको पैसे के लिए। और मैंने काफ़ी सारा दिल्ली में लाइक कैसे रहने के लिए जगह ढूंढना है, कैसे कोचिंग इंस्टीट्यूट ढूंढना है, उसका वीडियो बना के रखे, आप चैनल में जाके आपको मिल सकते हैं, मेरा जो चैनल विजिट कर लो। और ऑनलाइन कोचिंग, ऑनलाइन कोचिंग अभी काफ़ी सारा लाइक अकेडमी सभी ऑनलाइन प्रोवाइड कर रहे हैं जो कोरोना का सिचुएशन में है, अनअकैडमी काफ़ी पॉपुलर है इसमें। ओके, तो ऑनलाइन कोचिंग भी आप डिसाइड कर सकते हैं आपको ऑनलाइन कोचिंग लेना है नहीं लेना है। तो उसमें काफ़ी सस्ते में पड़ते हैं क्योंकि सिर्फ आपको कोचिंग का फीस पचास साठ हज़ार देना पड़ता है। ओके, तो अनअकैडमी के तो अभिराम वाई टी टेन मेरा जो कोड आप यूज़ करो तो आपको टेन परसेंटेज ऑफर मिल जाएगा। ओके, तो ऑनलाइन कोचिंग में क्या प्रॉब्लम आ सकते हैं? एक प्रॉब्लम क्या हो सकते हैं, आपको रोज़ डिसिप्लिन होना चाहिए, क्लास देखना है पूरा दो ढाई घंटे का क्लास है आपको कंप्लीट करना चाहिए। कोचिंग इंस्टीट्यूट में क्या होता है, हम रोज़ चले जाते हैं, स्टूडेंट्स फ्रेंड्स है, हम बैठते हैं बातें करते हैं, तो हमारा हो जाता है हर दिन। बट ऑनलाइन कोचिंग में आपको कोई धक्का देने वाला नहीं, पूछने वाला कोई है नहीं। ओके, तो आपको पढ़ना ज़रूरी, मतलब बैठने का लाइक विल पावर है कि नहीं आप देख लेना। और दिल्ली के बारे में डिसाइड करना, उसके बारे में मैंने काफ़ी सारा वीडियो बना रखा है। तो आप पहले ये करो, आपका जो का, कौन सा भी स्टेट से आप बिलोंग करते हैं वहाँ के काफ़ी सारा स्टेट गवर्नमेंट स्कॉलरशिप देते हैं जो दिल्ली में जाके पढ़ने के लिए, तो फीस भी वो प्रोवाइड करेगा, मंथली कुछ स्टाइपेंड भी आपको मिलेगा। वो आप लाइक आंध्र प्रदेश तेलंगाना में वगैरह में ऐसा ऑफर है, तो आप ऐसा सेलेक्ट कर दीजिए। और आप कुछ कम्युनिटी से, पर्टिकुलर कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं, इंडिया में पता है अलग अलग कम्युनिटी है, अलग अलग कास्ट है, बहुत सारा लोग हैं, तो हर हर कम्युनिटी का डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन रहते हैं, तो वहाँ पे वो लोग काफ़ी सारा लाइक लाइक हायर स्टडीज़ ऐसा जो I A S I P S जैसा प्रीमियम चीज़ के लिए वो लोग आपको स्कॉलरशिप कर रहे हो, ज़रूर आप बात कीजिए, तो आपको आप काफ़ी सारा पैसा का बटन ऐसे निकल जाएगा। Okay, and how to select coaching and stay and food etcetera. Coaching के बारे में मैं बता दूंगा तो कोचिंग सेलेक्ट करना काफ़ी एक लाइक डाउटफुल डाउटफुल चीज़ रहता है। जो दिल्ली में आते हैं तो इतनी सारे एडवर्टाइजमेंट होते हैं, हमेशा न्यूज़पेपर सब में चलते रहते हैं, तो कैसे, तो एक पॉपुलर मैंने दो तीन लोगों का बात बता, एक तो वाजरा मैंने भी काफ़ी पॉपुलर है, मैंने वहाँ पे कोचिंग किया है। उसके बाद विशन IAS है, उसके बाद बाईजूस है, उसके बाद खान IAS study circle है, IAS score करके काफ़ी सारा है एक्चुअली। ओके, और राहु सही है स्टडी सर्कल है, ऐसा करके काफ़ी सारा पॉपुलर इंस्टीट्यूट है। तो आप बट ये सब जगह पे थोड़ा फीस ज़्यादा रहता है, 1.5 लाख। तो आप दिल्ली में देखिए तो पचास हज़ार चालीस हज़ार वगैरह में भी आपको ये सेम कोचिंग का इंस्टीट्यूशंस वगैरह है, बट रिलेबिलिटी कितने हैं हमें पता नहीं। तो आप थोड़ा प्रीवियस स्टूडेंट्स को देखो और गूगल में रिव्यूज़ देखो कैसे है करके, ओके। और स्टे, स्टे के बारे में तो यार काफ़ी सारा पीजी का अवेलेबिलिटी, आप होटल में रूम रह के रह सकते हो, मतलब वो पैकेज लेते हैं, मंथली पैकेज देते हैं, और आप अलग से फ्लैट रेंट में 2-3 लोग मिलके रह सकते हो। तो एक सिंगल रूम में रहना है तो मिनिमम 12 से 13 हज़ार आपको वहाँ पे रहेगा, लाइक जो ओल्ड राजेंद्र नगर और दूसरा है करोल बाग एरिया में, क्योंकि इंस्टीट्यूशन के पास में आपको लेना है। तो पटेल नगर जाए तो आप थोड़ा उसके 2-3 स्टॉप मेट्रो स्टॉप के बाद आपको एक पटेल नगर मिलेगा स्टेशन जगह, वहाँ पे काफ़ी सस्ते में आपका आ, ये हो जाएगा, मतलब रहने का हो सकता है इंतज़ाम, ओके। खाना पीना वगैरह बनाने के लिए लोग वहाँ पे आओ, खाना बना के दे दूंगा आपको, मंथली कुछ 1500 रुपये दे दो, बस सामान लेके रखो, तो काफ़ी खाना बनाने वाला काफ़ी सारा हाउस हेल्प आपको मिलेगा, so don't worry about that. और तीसरा चीज़ है मोस्ट पॉपुलर रेफरेंस बुक क्या क्या है। तो आपने सुना होगा लक्ष्मीकांत के बारे में, आपने काफ़ी सुना होगा, पर लक्ष्मीकांत पढ़ने से पहले आप NCERT का जो पॉलिटी का ना, आ, एक इलेवेंथ में एक दो बुक है एक्चुअली कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क करके, वो पढ़ाई कर दिया तो काफ़ी अच्छा रहेगा। तो आराम से आप लक्ष्मीकांत फिर शुरू कर सकते हैं, क्योंकि फ्यूचर में जाके सिर्फ लक्ष्मीकांत ही पढ़ना है आपको, क्योंकि वो पॉलिटी का जितना भी आस्पेक्ट है मैक्सिमम लक्ष्मीकांत कवर करते हैं। और दूसरा एक चीज़ है स्पेक्ट्रम, ये मतलब ये बुक मैं बोल रहा आपको खरीदना ही है, तो इसका लिंक मैं वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, क्योंकि ये बुक सब कॉमन टॉपर सब कुछ सब लोग दैट इज़ स्टैंडर्ड बुक, तो लोग यूज़ करते ही करते हैं, तो आपको खरीद के रखा तो काफ़ी अच्छा रहेगा। और शंकर गणेश इकोनॉमी का एक छोटा सा बुक आता है, इकोनॉमी का जो बेसिक आइडियाज़ आपको समझाने के लिए शंकर गणेश का बुक काफ़ी हेल्पफुल है, ओके। एक छोटा सा बुक है and and really good also, okay. तो हम लोगों ने एक ओवरऑल चीज़ देखा UPSC strategy for college students. तो हर एक चीज़ मैंने थोड़ा बहुत इसके कंक्लूजन में भी बताने वाला हूँ। उससे पहले एक छोटा सा अनाउंसमेंट है, ये आपको काफ़ी फ़ायदेमंद अनाउंसमेंट है, इसलिए सोचा मैंने आपको बता दूंगा। ये है अनअकैडमी एस्पायर का एक नया अनाउंसमेंट है अनअकैडमी से। तो ये all India free mock test है फॉर सिविल सर्विस एस्पिरेंट्स के लिए वो दे रहे हैं। वो tenth and twenty fifth of every month ये वाला एग्जाम होने वाला है। इसमें आपको क्या मिलने वाला है, एक्साइटिंग प्राइसेस है, स्कॉलरशिप भी मिल रहा है, मतलब आपको कोर्स थोड़ा छः महीने या तीन महीने का कोर्स आपको फ्री में मिल सकते हैं, membership, okay, for the top fifty rankers actually. आप इसमें एनरोल करने के लिए लिंक मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहाँ से आप एनरोल कर सकते हैं। तो चलो देखते हैं इसका क्यों ये इंपॉर्टेंट है एक्चुअली। इसमें ऑल इंडिया रैंक आपको पता चल रहा है, तो आप ये पूरा लाइक इंडिया का सारा स्टूडेंट्स, मैक्सिमम स्टूडेंट्स अनअकैडमी जो साइंड अप है वो लोग इसको, आ, ये तो बिल्कुल फ्री है, एनरोल करके आप दे सकते हैं। तो आपको ऑल इंडिया रैंक मिलेगा। तो आप, आपको पता है UPSC में टेन टू फिफ्टीन थाउजेंड लोगों का अकॉर्डिंग टू वैकेंसी प्रीलिम्स के लिए, प्रीलिम्स के बाद मेंस के लिए सेलेक्ट करता है। तो एक बार आप ये लिखने के बाद पता है यार मेरा स्कोर तो बीस हज़ार के ऊपर आ रहा है, मतलब मेरा रैंक, तो कम से कम आपको दस पंद्रह हज़ार के अंदर आप आ रहे हैं कि नहीं, वो आपको ऑल इंडिया रैंक के आपका एक आइडिया मिल जाएगा।
और टेस्ट जो बनाया क्यूरेटेड बाई एक्सपर्ट एजुकेटर्स ने बनाया है, जो कि दिल्ली का पॉपुलर एजुकेटर्स है, वो ऑलरेडी मृणाल सर जैसे, अ, लोग हैं वहाँ पे, और UPSC CSE लेवल का बना रहे टेस्ट। अरे वो टेस्ट का एनालिसिस टॉप एजुकेटर्स करते हैं, जो एग्जाम के बाद बोलते हैं ना ओके ये क्वेश्चन का आंसर क्या होता था, इसका एलिमिनेशन मेथड क्या होता था, तो काफ़ी डिटेल एक्सप्लेनेशन एनालिसिस वो लोग करने वाले हैं। डिटेल परफॉर्मेंस रिपोर्ट आपको मिलेगा, competitive stats to know where you stand. तो एग्जाम के बाद आपका पोजीशन कहाँ पे है, आप टॉप में आ रहे हैं कि बॉटम में आ रहे हैं कि मिडिल में आ रहे हैं। Okay, win exciting prizes and scholarships, ये तो आपको एक बहुत बढ़िया चीज़ है यार। एक बार आपने एग्जाम लिखा, आपने टॉप किया तो आपको प्राइसेस भी मिल रहा है, प्राइसेस का कैश प्राइसेस लेके अमेजोन टाइप का मिल रहा है, मैं आपको बता दूंगा actually only for live test takers, वो आपको पता चलना चाहिए। और एग्जाम पैटर्न जो प्रीलिम्स का पेपर वन का कर रहे हैं, सी का नहीं कर रहे लोग, तो हंड्रेड क्वेश्चन रहेगा, two hundred marks, two hours, one by third is negative marking, the same thing. See this is the biggest thing actually. Up to five lakh rupees का प्राइसेस वाले वर्थ इसमें आते हैं। और आप अगर आप रैंक, रैंक वन टू थ्री है तो छः महीने का सब्सक्रिप्शन आपको फ्री में मिलता है। वन टू टेन वाले को अमेजोन वाउचर भी मिलता है टेन थाउजेंड रुपीज़ का। इलेवन टू थर्टी फिर फाइव थाउजेंड का वाउचर, थर्टी वन टू फिफ्टीन आपको थ्री थाउजेंड का वाउचर एक्चुअली। ओके, दे सिलेबस तो कॉमन प्रीलिम्स का एक सिलेबस है, तो आपको डिटेल एनालिसिस, आप एग्जाम के बाद आपको टोटल स्कोर क्या मिला, कितना नेगेटिव इनकरेक्ट क्वेश्चन था, उसका मार्क्स कैसे चला, कौन सा अटेंड अनअटेंड किया, और ये देखो एक कर्व में आपको दिखेगा आप कहाँ पे स्टैंड करते हैं इतना सारा स्टूडेंट्स का टॉपिक में, और अलग-अलग सब्जेक्ट में कितना क्वेश्चन आया, आपने कितना ठीक किया, तो ये काफ़ी डिटेल एनालिसिस आपको मिल रहा है। तो इसका आप आराम से वीडियो का डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से आप इसका लिंक का एक्सेस कर सकते हैं। तो <clears throat> हमारा, अ, स्ट्रैटेजी ये था college गोइंग स्टूडेंट्स के लिए, आपको काफ़ी सारा टाइम मिलता है पढ़ाई करने के लिए, क्योंकि college के बाद वो टाइम थोड़ा मैनेज कर लीजिए, फिर एक जो आइडिया मैंने बता दिया था उसके थ्रू आप कर दीजिए। और जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ आपको खरीदना है UPSC के लिए, उसका वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है। Once again thank you so much for watching this video. Bye bye.